So what's up guys, and आज एज यूजुअल इंस्टीट्यूट का रिजल्ट आ गया for intermediate and CA final. So usually inter का लेट आता है, but of late institute has geared up. खट्टा मीठा, कुछ के लिए खट्टा कुछ के लिए मीठा, जो हो गए हैं clear congratulations, but this video is for the students जो नहीं क्लियर हो पाए हैं। हो सकता है आपने दोनों ग्रुप दिया हो, did not clear, एक एक ग्रुप दिया हो नहीं क्लियर हुआ हो, एंड अभी आप कंफ्यूज्ड है what should be done. So कुछ एक फाइव पॉइंटर डिस्कशन आप लोग के साथ मैं लेकर आया हूं। प्लीज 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 इसका एक स्क्रीनशॉट कहीं पे लगा लो and put it in your cupboard and please इसको फॉलो करो and I am sure success is waiting for you. सबसे इंपॉर्टेंट है कि सर मैंने एक ही ग्रुप दिया था, अब मेरा एक ग्रुप बाकी है, तो मैं क्या दोनों ग्रुप दूं या वापस से वही एक ग्रुप दूं? मेरा सजेशन है कि अगर 170 या उसके ऊपर आया है एक ही ग्रुप देके, then in that case definitely go for the kill, आप दोनों ग्रुप दे पाओगे, बट ओनली प्रोवाइडेड ये पांच चीज जो मैंने यहाँ पे लिखी है उसको आप रिलीजियसली फॉलो कर रहे हो। सो इज द केस है, अगर आपका एक ही ग्रुप बचा है देन इन दैट केस अगर वो क्लियर नहीं हो पाया, कहीं ना कहीं आपने उसको ग्रांटेड लिया है या कहीं ना कहीं कुछ चीजें अपनी छूट गई है। So time to pull up our socks. एक ही ग्रुप बाकी है, देन इन दैट केस आपके लिए पासिंग 200 है ही नहीं, आपके लिए पासिंग है 240। ये अपने दिमाग में सेट कर लो, मैं तो बोलता हूं लिख लो ये कमेंट बॉक्स पे that yes passing for me is 240 marks if I am just giving one group. And अगर आपको दोनों ग्रुप देना है देन ये चार महीने आप लोग के दो रिवीजन विद दो टेस्ट देने का कोशिश करो। अगर अभी से, बिकॉज अच्छी तरह से रिजल्ट आ गया है approximately 10 to 12 days before the schedule date, please utilize it to the benefit of yourself. ठीक है, एक दो दिन, यस आई अंडरस्टैंड दैट थोड़ा आपको यू नो मेंटली सेटल होने को टाइम लगेगा, बट उसके बाद there is no looking back. Let's you know वापस से जान लगाना चालू करना ही पड़ेगा, ऑप्शन ही नहीं है, राइट। uh, दोनों ग्रुप का रिजल्ट अप्रोक्सीमेटली 8 टू 9% का आया है, इंटरमीडिएट में थोड़ा बेटर है, एंड ग्रुप टू का ये बार 30% है, ग्रुप वन का अप्रोक्सीमेटली 11% है। सो इंस्टीट्यूट है एज यूजुअल, इंस्टीट्यूट अनप्रिडिक्टेबल है अपने पेपर्स में भी, अब रिजल्ट्स में भी इंस्टीट्यूट अनप्रिडिक्टेबल है, and that's how it is always going to be. ऊपर से मई 24 से नया सिलेबस आ रहा है, अब उसमें क्या नई कहानी होगी किसी को पता नहीं है। तो अच्छा है ना, आप देखो नवंबर 23 टाइम है, कर देते हैं कंप्लीट यार। मतलब अगर मैं अगर आपकी जगह होऊंगा देन इन दैट केस मेरे दिमाग में तो एक ही चीज चलेगा भाई कि एक ही बंदा पास होगा ना तो वो मैं होना चाहिए, एंड ऑब्वियसली उसके लिए मुझे शायद 12 घंटे भी कम पड़ेंगे एवरी डे। तो कंसिस्टेंटली Fixed 10 to 12 hours, ये 8 टू 10 तो मैंने कम लिखा है, एटलीस्ट 10 टू 12 आवर्स आपको पढ़ना ही है। रात का खाना मत खाओ जब तक आपका ये टारगेट कंप्लीट ना हो। कुछ ना कुछ अपने आप के ऊपर थोड़ा आपको पुश करना पड़ेगा, ठीक है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ खाना छोड़ दो, मैं बोल रहा हूँ कि टारगेट्स रखो और वो टारगेट मीट ना हो तब तक ensure that you are going head strong. You know it is like अभी जैसे हम लोग प्रोफेसर्स भी पढ़ा रहे तो हम लोग को भी कई बार एक्स्ट्रा स्ट्रेच करना पड़ता है। वाई? Because we know कि अदरवाइज पोर्शन टाइम पे कंप्लीट नहीं हुआ तो it can be a issue. Same is the case with you, ठीक है। सो कुछ टारगेट्स रखो till the time you don't meet them. As I told you, you know you can compromise on your food, not that खाना बंद ही कर दो खाना, बट कहीं ना कहीं आप, आप मेरी भावनाओं को समझ रहे हो, राइट? सो वो अपने आप को थोड़ा पुश करना पड़ेगा। बोर हो रहा है पढ़ने में, नहीं मन लग रहा है, करो, फिर भी करना पड़ेगा। ये 8 to 10 hours effective, 10 to 12 hours effective studies आपको जो सेटिस्फैक्शन दे वो एवरी डे बेसिस पे आने वाले 4 महीने तक you have to do it. You have to do it for yourself, for your family, for your dream. I don't think so इतना बड़ा डील है। अगर 4 महीने कोई मुझे बोले कि अंडरग्राउंड होके ये कर, किया ही है इसीलिए यहाँ पे पहुँचा है, एंड आज भी कर रहे हैं यार। आज भी मतलब अगर कोई भी प्रोफेसर का बात करो तो वो 6-7 घंटे लेक्चर्स ले रहा है। I know how difficult it is. उसके अलावा कंटेंट पे preparation. So life is difficult, let's, let's fight it, ठीक है। थर्ड, राइटिंग प्रैक्टिस, जो अपन लोग कहीं ना कहीं छोड़ दिया है। रिवीजन Videos अपन लोग इतना यूट्यूब पे सुनने की आदी हो गए, इतना यूज्ड हो गए, भूल गए अपन लोग की एग्जाम तो लिख के करना होता है, हर चीज ऑडिटिंग से नहीं चलेगी। You have to do writing practice. आप बोलोगे सर मैंने तो ना आपका लेक्चर 5 बार रिवीजन लेक्चर सुना था सर, फिर भी मैं क्लियर नहीं हो पाया। राइटिंग प्रैक्टिस किया था? अगर नहीं किया था then in that case आपको जवाब मिल गया होगा। कुछ सम्स है जो सॉल्व किए बिना एग्जाम में आप उस पर स्पीड नहीं आएगा, उस पर ग्रिप नहीं आएगा। कुछ थियोरी है, कुछ मेन कीवर्ड्स है जो लिखे बिना सबकॉन्शियसली याद नहीं रहेगा। तो जो चीज करना है वहां पे शॉर्टकट नहीं चलेगा, and that includes writing practice. Stay away from social media distractions यार, ये तो मैं हर बार बोलता हूँ, मेरे लिए खुद के लिए भी एप्लीकेबल है। मैं भी कभी कभार रील देखना चालू करता हूँ ना, तो ये अंगूठा ऐसे रील पे धड़ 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 करते जाता है एंड पता ही नहीं चलता है 15-20 रील देख ली, एंड फिर वो एक रील से कहाँ पे मैं यूट्यूब पे कनेक्ट हो जाता हूँ, कभी यूट्यूब से मैं, अ, TELEGRAM पे आ जाता हूँ। Waste of time. So mobile को तो बाजू में ही रख दो, सोशल मीडिया तो हटा ही दो। कुछ आप बोलते हो यूट्यूब, यूट्यूब के रिवीजन Videos है उसको डाउनलोड करके रखो, 10 दिन में उतना देख लेने का, that's it. मतलब कहीं ना कहीं उतना आपको डिसिप्लिन लाना पड़ेगा and try to cover everything. Please कुछ ऑप्शन में मत छोड़ो। अपन पैटर्न देख रहे हैं इंस्टीट्यूट का, we don't know कौन से सब्जेक्ट में क्या होने वाला है, so please do everything. And इसके लिए ये फर्स्ट 2 पॉइंट के ऊपर आना बहुत जरूरी है। 4 महीने का प्लानिंग, 2 रिविजन्स एंड कंसिस्टेंटली ये एट टू टेन मैंने क्यों लिखा है मुझे नहीं पता, एटलीस्ट ten to twelve hours. And ये टारगेट खुद को देते जाओ that yes I have completed ten hours today. मैं तो बोल रहा हूं लिख दो कमेंट पे that yes I will study at least twelve hours every day for the next four months. कर लो ये प्रॉमिस खुद को। एंड अगर उतना बोलते हैं ना अपने आप को उतना उतना स्ट्रांग नहीं बना पा रहे हो देन विल बी डिफिकल्ट यार। कुछ लोग हैं आप देख के बोलोगे अरे सर इसने तो इतना नहीं किया था फिर भी वो निकल गया, किसने देखा है वो चीज यार, एंड क्या पता कितना उसने मेहनत किया है, कितना उसका क्लिकिंग पावर है। अभी जैसे मेरे जैसा एवरेज आदमी है, मुझे कोई चीज के लिए ना डबल द टाइम लगता है as compare to average person, तो हो सकता है आपको भी शायद थोड़ा ज्यादा टाइम लग रहा होगा। Put that effort, put that effort, लिख दो yes I will study for ten to twelve hours daily, I will ensure two forty is my passing marks if I am just giving one group. Let's do it guys. चार महीना, अ, रहेंगे साथ में, डेफिनेटली आप लोग को जहां पे भी हेल्प पड़ेगी, two subjects that I have S C M P and S F M, वहां पे मैं मेरी तरफ से, अ, रिवीजन Videos है, फॉर्मूला सेशंस है, प्रैक्टिकल सेशंस है, थ्योरी सेशंस है, सब करवाते रहूंगा। But eventually it is only going to be one person hard work and that is you. कोई कितना भी आपके साथ खड़ा रहे, पीछे खड़ा रहे, eventually it is going to be you. इतना बात समझ लो। चार महीने सैक्रिफाइसेस के लिए let's be ready and let's put the best. छह महीने बाद जब रिजल्ट आएगा तब यही नीचे कमेंट पे आप लिखोगे that sir I have cleared in November 23 attempt. Waiting for that message from you. Hasta la vista, मिलते रहेंगे। और कुछ चीज आपको हमारी तरफ से चाहिए let me know. Take care, good night, thank you.